एलो दोस्तो मुझे उम्मीद है कि आप सबी अच्छे होंगे दोस्तो हमारे सास्त्रों में बताया गया है कि हमें अमारी नियत के अनुसारी फल मिलता है यानि कि आप जैसे कर्म करते हैं आपको वैसा ही फल मिलता है साती यह भी बताया गया है कि करन केजा और फली की इच्छा मत कर इन सब बातों को समझाने के लिए मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ एक गाउं में एक भोला-भाला किसान रहता था जो भहत इमानदार था वैं अमेसा ही दूसरों लोगों की मदद के लिए तयार रहता था एक दिन रात के समय वैं अपने खेतों से लोट रहा था तब ही उसके पैर में काटों से भरा एक पोदम मिल गया उसने सोचे कि यह काटे किसी दूसरी इंसान को भी चुप सकते हैं इसलिए उस पोदे को उखाड़ देना चाहिए जैसे ही वैं उस पोदे को उखाड़ने लगा तो उसे सोने के कुछ सिक्के दिखाए दिए उसने वैं सिक्के नहीं उठाए और कहा कि अगर यह सिक्के मेरे लिए हैं तो जिस बगवान ने ये सिक्के मुझे दिखाए हैं, वे इन सिक्कों को मेरे घर तक भी पहुचा देगा। वे किसान घर की और चल पड़ा और घर पहुचकर सारी बात अपनी पत्नी को बता दी। उसकी पत्नी ने उसी दिन बातो ही बातों में ये सारी बाते पड़ोस में रहने वाली एक औरत को बता दी। उस औरत ने ये सारी बाते अपने पत्ती को बता दी। उनके घर के सभी सदस्य उसी रात को उस जहें पहुच गए चाहाँ पर उस किसान के पैर में काटा लगा था और सभी ने मिलकर खुदाई चालू कर दी वहाँ पर उन्हें बहुत सारे गड़े मिले जैसे ही उन्होंने गड़ों को खोला तो वे सभी चोग गए क्योंकि उन गड़ों में सोने के सिके नहीं बलकि साब बिच्चू बरे हुए थे सभी आपस में बाते करने लगे कि किसान हमें इन साब बिच्चों से मरवाना चाता था सभी ने मिलकर योजना बनाई कि इन गड़ों में बरे साब बिच्चों को उसी के घर में छोड़ देते हैं और उन्होंने ऐसा ही किया लेकिन भगवान की लीला को देखिए किया दोस्तो इस कानी से मैं आपको यह समझाना चाता हूँ कि आपके किसमत में जो लिखा है वो आपको जरूर मिलेगा आज नहीं तो कल मिलेगा किसी ने सही किया है कि दाने दाने पर लिखा है खाने वाले का नाम दोस्तो मुझे उमीद है कि आपको कोई वीडियो अच्छी लगी होगी और अगर अच्छी लगी है तो इस सी ला इक जरूर कीजिएगा अगरा आप हमारे चैनल पे नहीं हैं तो सब्सक्राइब करना बिलमत भूलेगा अगर आप चाहते हैं कि ये वीडियो किसी और के काम भी है, तो आप इससे सेयर भी कर सकते हैं, आप कोई वीडियो कैसे लगी, आप कमेंट के थ्रू मुझे बता सकते हैं, थैंक यू